और अब बात बदलते बिहार की अगर सरकार की योजनाय सही हो तो लोगों को उसका लाव मिलना तैह है बिहार में सरकार की बागवानी मिशन योजना बेरुजगारों के लिए वरदान सावित हो रही है ये हैं जियोती मंडर जिये ने उसे पढ़ाई पूरी करने के बाद इन्होंने सरकारी नौकरी के लिए प्रयास किया लेकिन नौकरी नहीं मिली इसके बाद इन्होंने स्वरोजगार की ठानी और इसमें मुख्य मंत्री बागवानी मिशन से इन्हें भरफूर सा योग मिला मैंने भी यह सोचा है मधेपुरा में रहकर के मैं मचली पालन भी करूँ और सब्जी की खेती भी उसमें करूँ और उसमें मचली में तो सफल हो गया और सब्जी भी बगल बगल प्रोडक्शन होड़ा है इसलिए हम कर सकते हैं मधेपुरा के छोटे से गाउं बखरी में जोती मंडल ने सरकार से सहयता मिलने के बाद अपनी सोच को धरातल पर उतारा आज मचली पालन से जोती मंडल 6-7 लाक रुपे सालाना कमा रहे हैं यही नहीं जोती मचली पालन के साथ साथ आसबास के किसानों को उन्नत खेती का गुर भी सिखा रहे हैं पॉलो हाउस में उत्पादन किया जाए इसकी एक खासियत है कि आप जितना ही टेमपरेचर रखना चाहें उतना पर यह फिक्स हो सकता है इससे कुछ ऐसी फसले जो खास करके ठंड के मौसम में हुआ करती है इसके टेमपरेचर को फिक्स करके वो ठंड़क लाके हम उसे गर्मी में भी उप जा सकते हैं या फिर जो भीशन गर्मी के कारण चौपट हो जाता है वो एसी फसल को भी हम फिक्स करके अच्छी तरह उत्पादन कर सकते हैं और काफी लाव कमा सकते जोती की लगन और सरकार की सोच ने एक परिवार की नहीं एक गाउं की ही नहीं कई लोगों की जिंदगी में खुश्या भर दी है शंकर जी मीडिया मध्यपूरा